नमस्का दोस्तू स्वागा थे आपका हमारे चनल पीछे गुरुजी में आज के अपने इस वीडियो में हम एक प्रिस्न को डिसकस करेंगे तो हमें हाँ जिस प्रिस्न की बात करेंगे उसको पहले देख लेते हैं तो प्रिस्न हमारा क्या है प्रिस्न है कि एक कमरे की चारों दीवारों का छित्रफल 220 बर्ग मीटर है इसकी चोड़ाई तथा ऊचाई क्रम सहब 8 मीटर तथा 5 मीटर है कमरे की लंबाई कितनी है ठीक है उसने कहा एक कमरा है जिसकी चारों दीवारों का छित्रफल दिया है 220 ब है पांच मीटर हमें कमरे की लंबाई निकालना है ठीक है तो जो कुछ दिया गया है उसको हम पहले लिख लेते हैं चोडाई हमें दी गई है आठ मीटर और उचाई दी गई है पांच मीटर लंबाई हमें निकालना है तो लंबाई को हम मान लेते हैं एक्स मीटर ठीक है अब दिया गया है कि कम्रे की चारों दीवारों का छेत्रफल तो हम लिख लेते हैं चारों दीवारों का छेत्रफल बराबर 220 मीटर स्क्वार या बर्ग मीटर ठीक है अब कम्रे की चारों दीवारों का छेत्रफल का सुत्र होता है क्या होता है दो लंबाई प्लस चोड़ाई गुड़ा उचाई बराबर में हो जाएगा 220 अब सब की बहलू हमारे पास है लंबाई की X है यहां पर 8 है इसकी 5 है और यहां 220 ठीक है पांच का होगा दो में गुड़ा तो कितना हो जाएगा पांच दूना 10 गुड़ा 10 बराबर 220 तो X प्लस आठ बराबर 220 और जो 10 यहां था वो कहां पहुंच जाएगा नीचे यहां 0 से 0 कड़ जाएगा X प्लस आठ बराबर क्या बचेगा 22 तो X बराबर 22 माइनस 8 ठीक है अब 22 में से जब आप 8 को माइनस करेंगे तो कितना बचेगा यहां बचेगा 14 ठीक है तो लंबाई यानी L बराबर कितने निकल के आगई 14 मीटर बस फिस्न में कुछ नहीं था हमें यहां कमरे की चारों दीवारों का सूत्र लगाना था और यहां पर हमें लंबाई एक्समान ली और लगा दी तो हमारा आंसा निकल के आगया 14 मीटर यानी उस कमरे की लंबाई कितनी है उस कमरे की लंबाई है 14 मीटर ठीक है तो ऐसे ही नोलेग बढ़ाने वाले वीडियो देखने के लिए जुड़े रहिए आपके अपने चनल पीके गुरुजी के साथ नमस्कार कर दो हमारा आपके लिए नमस्कार